स्वागत है आप सभी का MTV news India की एक नई वीडियो में। चलिए जानते हैं कैसा रहेगा देश भर के मौसम का हाल। यूपी में मौसम लेने वाला है करवट, कल से हिस्सों में होगी बारिश के आसार, बिजली गिरने के भी अलर्ट। आपको बता दें यूपी का मौसम एक बार फिर बदलने वाला है। पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता के कारण पाकिस्तान के पास चक्रवाती परिसंचरण बन रहा है। इसके कारण उत्तर प्रदेश में 17 से 19 अक्टूबर के दौरान मौसम बदलने के आसार हैं। आंचलिक मौसम विज्ञान केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक अतुल कुमार सिंह और मोहम्मद दानिश के मुताबिक तड़ित झंझावात और वज्रपात के साथ कहीं-कहीं कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। आने वाले 18 से 19 अक्टूबर की सुबह तक बागपत, बिजनौर, मेरठ, मुरादाबाद, मुजफ्फरनगर, रामपुर, सहारनपुर, शामली और आसपास बिजली गिरने के आसार हैं। साथ ही इन जगहों पर बारिश भी हो सकती है। नवरात्रि का त्यौहार शुरू हो गया है, लेकिन अभी भी गर्मी पीछा नहीं छोड़ रही है। देश भर में लोग अभी भी ऐसी कूलर चला रहे हैं। हालांकि कुछ राज्यों में ऐसा नहीं है। मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर भारत के कुछ राज्यों में आज बारिश की संभावना है। इसके अलावा पहाड़ी इलाकों में भी बर्फबारी देखने को मिल सकती है। उत्तराखंड में मौसम विभाग ने 18 अक्टूबर तक येलो अलर्ट जारी किया है। उत्तर प्रदेश में एक बार फिर बारिश की बौछारें पड़ सकती हैं। दरअसल मौसम विभाग की ओर से अनुमान जताया गया है कि यूपी में रविवार से मंगलवार के बीच अलग अलग अंचलों में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। इस दौरान गरज चमक के साथ बादल देखने को मिल सकते हैं। कहीं कहीं झंझावात के साथ बारिश होने और आकाशीय बिजली गिरने की भी संभावना जताई गई है। बीते कुछ दिनों से प्रदेश में मौसम का मिजाज बदलने लगा है। कल शनिवार सवेरे सवेरे ही प्रदेश के कई जिलों में आंशिक रूप से मेघों का जमावड़ा देखने को मिला। वहीं वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के असर के कारण ऐसा हो रहा है। लद्दाख, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड में भयंकर स्नोफॉल के चलते वहां से कुछ सर्द हवाएं मध्य प्रदेश की तरफ पैर पसार सकती है। वहीं महाराष्ट्र, गोवा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान के कुछ इलाकों में मामूली वर्षा के कारण तेज हवाओं का सिलसिला लगातार जारी है। पहाड़ों पर बर्फबारी समेत इन राज्यों में बर्फबारी और बारिश का पूर्वानुमान है। इसके परिणाम स्वरूप इस अवधि के दौरान उत्तर पश्चिम भारत में वर्षा की तीव्रता और क्षेत्र बढ़ने की संभावना है। पश्चिमी विक्षोभ के गुजरने के बाद निचले विक्षोभ मंडल स्तर पर हिमालय में आने वाली शुष्क हवाओं के उत्तर पश्चिम भारत में प्रबल होने की संभावना। परिणाम स्वरूप क्षेत्र में 17 अक्टूबर से तापमान में 2 से 4 डिग्री सेल्सियस की गिरावट का अनुमान है। एक सक्रिय वेस्टर्न डिस्टर्बेंस हिमालय के करीब पहुंच गया है। इसका असर पश्चिमी हिमालय की पहाड़ियों पर ऊंचाई की बर्फबारी की संभावना है। आईएमडी के मुताबिक आगामी हफ्ते में जम्मू कश्मीर, लेह लद्दाख, हिमाचल, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, गुजरात, राजस्थान, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, तमिलनाडु समेत अन्य इलाकों में और राज्यों में हल्की बारिश की संभावना है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।